प्रोब्लम नंबर 64 को देखो आप से क्या कह रहा है आप से कह रहा है कि एक बोडी है उसको आपने प्रोजेक्ट किया है विद स्पीड यू एट एन एंगल थीटा देखो आपने जाहर सी बात है अगर आपके पास ये कुछ प्रोजेक्टाइल है तो आपने इसको प्रोजेक्ट किया होगा horizontal के साथ theta degree के angle पर और ये u speed से आपने project किया है आपसे कहा रहा है a body is projected with speed u at an angle theta to the horizontal to have maximum range range कितनी आई है ये ये maximum range आई है तो यहाँ पर आपसे range जो कहा गया है वो maximum का कहा गया है ठीक है और आगे देखिएगा maximum range what is the velocity at the highest point बताओ highest point पर velocity क्या होगी highest point मेरे इसाफसा तो ये है अब मुझे एक बात बताओ अगर मैं इस velocity के component करना चाहूंगा तो ये velocity के दो component मिलेंगे एक मिल जाएगा मुझे u cos theta और एक मिल जाएगा मुझे u sin theta ये velocity के दो component है अब u cos theta throughout the journey same रहता है अगर मैं यहां की बात करूँगा तो यहां horizontally velocity मिलेगी मुझे u cos theta लेकिन यहां पर vertical velocity 0 हो जाती है vertical velocity 0 हो जाती है अगर vertical velocity 0 ना हो ये तो और उपर को भाग जाए फिर maximum height किसको कहोगे आप तो maximum height पर vertical velocity 0 हो जाती है सिर्फ और सिर्फ horizontal component of velocity बच जाता है u cos theta तो आप से यही कह रहा है कि बताओ maximum range पर जब maximum range हो रही होगी तब उसकी velocity बतानी है आपको highest point पर तो maximum range से आपको यहां theta पता लग रहा है theta maximum range के लिए 45 degree होता है यह तो आपको अच्छे सा rate हुआ है ठीक है आप से velocity पूछ रहा है तो आप कहेंगे velocity velocity at highest point बताओ velocity कितनी हो जाएगी तो आप कह दोगे यह u cos theta u की value कितनी है u आपको दे रखा है u आपको दे रखा है क्या नहीं u नहीं दे रखा तो यह u यू रह जाएगा और cos 45 degree cos 45 की value होती है 1 upon root 2 root 2 बस इतना ही ठीक है u upon root 2 यही है ना 64 का यहाँ पर उनों कुछ value नहीं दे रखी यार तागे हम value value रखते है value रखके तो और मज़ा आजाए u upon root 2 इदे रखा है बस ठीक है तो इसमें कुछ tough नहीं था easy था concept मसालेदार था